प्रॉब्लम है, अंदर सल्यूशन है तारक महता का उल्टा चश्मा तारक महता का उल्टा चश्मा तारक भाई, तारक भाई बच्चे खेलते हैं क्रिकेट रोज खिड़कियों के काच तूट जाते हैं अच भोड़ी इसे प्लेयर्स रिकोर्ड तोड़ जाते हैं फेरो बच्चो तारक महता का उल्टा चश्मा काम दिन रात करवाती मेरे सास मुझे रोस बताती है ठीक से साफकान अर दिल में प्रेम हो तो सास मा बन जाती है अच्छा वहू सास मा प्रॉब्लम्स तो है सब के साथ बस नजरिये की है बात तारक महता का उल्टा चश्मा तारक महता का उल्टा चश्मा तारक महता का उल्टा चश्मा नई दया गवाई नहीं देगी हमें ये टेंशन चाहिए है नहीं इसको टेंशन कह है और बापुजी हम सिधे साधे लोग वो चोर उचको के खिलाब गवाई देकर हमें क्यों मगजमारी में पढ़ना है यह मगजमारी अगर हर कोई तेरी तरह ऐसी बेवकूफी भरी बातें सोचने लगे तो इस दुनिया में किसी भी गुन्यागार को कभी कोई सजा होगी है नी तो फिर दीनदार है तेरी दुकान में गुष के तुझे लूट लेंगे और गवाद ना होने की वज़े से चूट जाएं हाजी था भाई अगर ऐसा ही रहना तो सरे आम अपरादी घूमते रहेंगे और गुनाह करते रहेंगे दास Olis. इसी लए अपराद होते रहेंगे लिए ने समाज में अराजग्स सित्यों जाएंगा अपरादियों में कोई डर एखाता अररे भाई अपरादियों में किस चीज का सबसे जर जादा डर होता है और सजा का और सजा देने के लिए अपराद साबित करने के लिए कोई गवा चाहिए बराबर है और तब तुम जैसे लोगी गवाई देने से कत्राएंगे जेठालाल तो समाज और देश का अखर क्या होगा जेठालाल तुमारी भावना बिल्कुल ठीक है दोस्त लेकिन हमारा फ़र्ज भी तो कोई चाहिए लेकिन मुझे अपनी जान से ज्यादा की फिकर है इसलिए ना कह रहा हूँ जेठालाल तुम्हारी भावना बिल्कुल ठीक है दोस्त लेकिन हमारा फ़र्ज भी तो कोई चीज है और इस वक्त तुम्हारा फ़र्ज यह है जेठालाल कि तुम दया भावी का होसला बढ़ाओ ताकि दया भावी गवाई दे और उन गुंडों को पकड़ा सके हाँ जेठ शुरी लेकिन मैं कुछ समझा नहीं ए सुरी वह बाद में समझना पेले ही समझ शुक्रावार को बढ़ को नारी रतना सम्मान मिलने वाला है तु क्या चाहता है कि उसके एच दिन पेले बढ़ गवाई ना देकर उस सम्मान का अपमान करे अरे मेरे दादाजी करांती कारी देश के लिए उन्होंने अपनी जान देदी तो क्या बहू हमारे देश भक्त खांदान का अपमान करे अपने आत्मसम्मान का अपमान करे अपने आत्मसम्मान का अपमान करे अपमान करे अपने अपमान करे अपने अपमान करे अपने अपमान करे अपने अपमान करे अपन तो परेया चेसलान, वेरी गुड, चलिए, चाचा जी, अब हम भी चलते हैं चलिए, मैं भी निंकलता हूं, मुझे भी दुकान जाना है मैं क्या कहती हूं, अभी खाने का टेम हो गया है तो आप सुब खाना खाकर ही जाएए ना ठीक है, क्या ठीक है? एक्चली दयब भभी, मैंने तारक का डायट फुड घर पर रेड़ी रखा है, अगर वो यहां यह खालेंगे, तो वहां वो कॉन खाएगा? वैसे वो कॉन खाएगा, तुम खा ले ना? अच्छा जी, मुझसे जादा आपको जरूरत है, चलिए तारक, चलिए अच्छा जी, जे जिनेंदर, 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 जे किड़र ड्राया बेंड पर कोई मुसीबट नहीं आगी नहीं है बाबा? हे उनके घड़ पे चले क्या? थोड़ी सी और बात कर लेनी चाहिए वो देख। चल चल आप बात कर लेनी चाहिए जो प्रब्लम हो गादी है अजली पाभी पुलीस के वाई थी? कोई प्रब्लम तो नहीं है ना? नहीं, कोई प्रब्लम नहीं है वो चड़ी गयंगे मैंबर्स पकड़े गाए ना? तो अगले कुरुवार को देख भाभी को उनके खिलाफ गवाही देनी है पन देख भाही देगी? देख भाभी, ज़रूर गवाही देगे वोस गोरे गाउं हिलाके में एक कोकुलदम सोसाइटी है इस गर में गड़ा परीवार रहता है प्रटल दो फ्लेट है मेरे को उनकी प्रोपरेटी के दर्शन मत करा असल बात बता सोरी बस गड़ा परीवार में चार लोग रहते यह चंपकलाल गड़ा उम्र बासट साल रिटायर लाइब जी रहे और यह उनका बेटा जेठालाल गड़ा उम्र मेरे को अपनी बहन के साथ दिनी करवाने इनके साथ जो उम्र बता रहा है यह उनका बेटा इपेंद्रा उर्फ टपू यह उनका बेटा इपेंद्रा उर्फ टपू यह उनकी वाइप द्यागड़ा आपके साले गणिया के खिलाप गवाई देने वाली है यह लाइट किसने चालो कि यह बंद नहीं ठीक है मेरा भाई हवालात में बंद है और आप यहां पर बैचकर ऐसे प्रोजेक्टर पर फिल्म देख रहे हो मैं फिल्म नहीं देख रहा हूं मैं काम कर रहा हूं मतलिक तुम्हारा भाई को छुडाने के लिए जो गवाई देने वाली है ना दयाबेन वो देख दयाबेन उसकी information कलेक्ट कर रहा हूं मैं अभी information कलेक्ट हो गई है अब आगे का अक्सिन शूरू करेंग वो सब वो सब मैं नहीं जानती मैं तो बुस इतना चाहती हूं कि मेरा भाई हवालाद से बाहर आ जाए कैसे आएगा बाहर तू कुछ काम करने देगी तो आएगा ना अब तू जाएगी तो मतलब हम कुछ काम करेंगे तू प्लीज जा यहां से जा इसको भाई क्यो है पता नहीं बॉस जोनी येस बॉस गोकुलधम सोसाइटी जा और दया बेन को प्यार से समझा के गवाही मत देना और अगर नहीं माने न तो समझ गया बॉस लाइट बंद करो दिखाओ लाइट बंद करो दिखाओ के साथ में खाना खाया आप रोज इसी तरह दूपर को खाना कहने आए करो आओंगा बेटा रोज आओंगा जाओंगा जो पो के पापा आप से जरा इक बात करनी है हापोच क्या है कि मैं कर कंसे साथी पेनो कौन थामने के पहिए जाए बेला की अच्टतर करते नोंसेंस तूकात में गवाई देने चाघी है वह चध्डी गेंग वाले के शाधी के रिपसेशन में चाहरी है कुन से साथी पेनो आपसे मिननों क्या अंकर आए है हुआ को नहीं अरे नमस्ते चंपक चाचा जी नमस्ते नमस्ते हलो टॉफु अरे जेटा भाई नमस्ते नमस्ते दया वे नमस्ते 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 अरे आप तो हम सब को जानते हैं फिर लेकर हम आपको नहीं जानते हैं हम आपके है कुछ सुरी मतलब आप है कुछ हमें अपना भाई समझी ये ना मतलब आप सुंदर विरा के दोस्तों है ने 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 पहले गिफ लीजी गिफ्ट ये संदर का दोस्त पहले गिफ्ट देगा फिर गिफ्ट के डबल पैसे वसुल करेगा इसके क्या ज़रूरत थी और नहीं चाहिए गिफ्ट लीजी ना हमें कोई गिफ्ट ने चीह बाई सुंदर विरा का दोस्तित नों प्यार से गिफ्ट दे रहा है और अब मुना कर रहा है दयार कोई गिफ्ट ऐसे ही नहीं देता है सही कहे रहे है आपके पती जी हमारे बॉस ने सोच समझ के आपके लिए गिफ बेजा है और बॉस्ट सुंदर वीरा लीजे ना थेंक यू अरे दया बेल आप गुरवार को चड़ी गयां के खिलाब कोट में गवाई देने जाने वाले ना जरूर दीजी जरूर दीजी और कहना आपने चड़ी गयंग को चोरी करती हुए नहीं देखा एक मिनिट तुम चड़ी गयंग के और सा हो सही जवाब देखियो भर साब मेरा एक पॉब्लम है मैं जूठ नहीं बोल सकने हाँ हम लोग हमेशा सच्चाई का साथ जेते हैं जूठ का नहीं बिल्कुल मैं गलित गभाहीन नहीं दूगी यह अगर कोर्ट में गलत गवाई नहीं दी तो तुम लोग के लिए अच्छा नहीं होगा हम लोग में डराता है अरे अभाई तू सांती रख आप भी सांती रखिया बस देखिये तू देख क्या गिफ्ट देख लिया है चल क्यों क्यों इसमें बॉम है तो मैं इधर खडा रहता एकार बांट क्यों जरे डिया है क्यों प्रादो क्यों चल दूसरा गेप खॉल खल संबल के दया पुली टेंड़ो झायी टेंड़ को से राला कुल यहां पाज़ बूँ चला गुली गुली चला? तेका बोची काची बोची मत सम्जो में सच्में गुली चला दुगी चला ना दाने, दाने चला गुली कि लhern पाज़ क्या चला पाज़ पाज़ कि लग उपाज़ पाल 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 तो प्लेश बुडश तेक्या क्या बहुश्त धब यसनुक लगव कि शप्र。 असली गन मेरे बॉस के पास है अगर चड़ी गयंग के खिला गवाई दी तो तो क्या क्या करोगे हमारे गर में आके हमें लेगाता है हाँ तब्बू के अथा है तब्बू के फैमिली को धंके अरे भाई तू तो आशांती रख अरे क्या शांत रहे आशा raising अभी पोलिस को पोनने लगा पोलिस को फान क्या करेगी पुलिस लेग के जेल में डाल की था होगा दो दिन मे ए एुध वमारे लिरे शुरोवाल ने आने जाने जाने था है यह तो जेल जाने से भी नहीं डरता यह हम किसी से ने डर्ते यह तो आछछा है तुम लोह को पहले से छेताओं नहीं मिल रही है आफ तो हम हमारे sjमन को समझा ना अभी । गलत गवाही देने में ही तुमारी भलाही ठीक है ठीक है अरे प्या ठीक है देखो, हम लोग डेरने वालों मेंसे नहीं है मैं गलत गभाही हर किछ नहीं दूपि दया साबज भूँ मैं तुम्हारे साथ हूँ हम अमी मैं भी तुम्हारे साथ हूँ मेरी किश्मती मेरे साथ नहीं है ये अब इभी बोल रहा हूँ समझ जाओ समाज जाओ अर्ना ये हम लोग तेरी पाल सु दूम किदा डरते नहीं है अरे तपी तु सांतरे सांतरे और भाई आप भी सांतरे ये देखिये देख रहे है तुम लोग अब हविश्य मुझे देख रहे है बहुत भारी बढ़ने आले तुम लोग देखा देखा पापुजी इसलिए मैं पहले ही क्या रहा था कि ये चट्डी गैंके खिलाफ हमें गवाई देने की मगजमारी मैं नहीं पढ़ना है देखा आ गया ना चट्डी गैंका आदमी यहां घर पे दंके देने के लिए अरे मेरे दादाजी अंग्रे जो से नहीं डरे और तु इस दो कोड़ी के गुंड़े से डर रहे और मेरी बार कहती है कि जो सच्चे होते है उसे किसी से नहीं डरना चाहिए हाँ पापा लाइफ जीओ तेक शूपर हिरोगी तरह जो किसे से नहीं डरता पापू जी और दया तो समझने को तैयारी नहीं है अभी गुंडों से जदा तो मुझे इन दोनों का डर लग रहे तो चाहतरूं दोस्तों आपने गवी रस्ताकर्ष्शी का खेल खेला है थे लाना होगा तो देखा तो जरूरर होगा कंड़ना कीजिए के रस्ताकर्ष्शी के खेल में एक तरफ हिरन हो और दूसरी तरफ उनका म्काबला करने के लिए हाथी हो तो क्या हाल होगा हेरन का, ठीक, वैसा ही हाल मेरे परमित्र, जेठालाल का होने वाला भी क्यों न होगा ऐसा जेठालाल के परिवाल पर अभी करta रहान तका भूत, जरून, साबार है और जेठालाल जो है व्यापारी आदमी है, वो नहीं चाहते कि किसी मुसीबत पर ठटटटचा की पर है बस देखते रहेगे तारख में तका उलता तश्मा मेरे साथ